I was talking about कि डेटा छोटा या बड़ा कैसे होता है, ठीक है। जिन्होंने मेरी लिपसिंग पिछले क्लिप में रीड कर ली that's fine, जिन्होंने नहीं की उनको मैं बताता हूँ कि छोटा डेटा सेट तब छोटा होता है जब आपके डेटा पॉइंट्स आप काउंट करते हैं। डेटा पॉइंट्स क्या हैं? ये हैं आपकी रोज और ये हैं आपके कॉलम्स। रोज को जब मल्टीप्लाइड बाय कॉलम्स आप करते हैं, वो जो फाइनल आपके पास वैल्यूज आती हैं उसको बोलते हैं डेटा पॉइंट्स, ठीक है। यानी कि एक्सेल की शीट के अंदर जब आप रेक्टेंगुलर डेटा हो या आपके पास एक्सेल की शीट के अंदर स्टोर करने वाला डेटा हो, उस डेटा सेट को हम बोलते हैं स्ट्रक्चरल डेटा, स्ट्रक्चर डेटा। और रेक्टेंगुलर की फॉर्म में हो यानी कि रोज वर्सेस कॉलम्स हो, उसको बोलते हैं रेक्टेंगुलर डेटा। जब आप रोज को मल्टीप्लाई करते हैं कॉलम के साथ, आपके पास जो फाइनल आंसर आता है इसको बोला जाता है डेटा पॉइंट्स। आपके वो वाले डेटा पॉइंट्स यानी कि 10 रोज हैं 10 कॉलम्स हैं, तो टोटल डेटा पॉइंट्स हुए 100। जब आप अपने डेटा सेट के अंदर डेटा पॉइंट्स आपके सैकड़ों से हजारों तक हैं, यानी कि हंड्रेड्स डेटा पॉइंट से लेके थाउजेंड्स डेटा पॉइंट्स हैं, तो इसको बोला जाता है छोटा डेटा सेट या स्मॉलर डेटा सेट। जब आपका डेटा सेट हजारों से लेके लाखों तक डेटा पॉइंट रखता है तो इसको बोला जाता है बड़ा डेटा सेट, ठीक है, यानी कि मिलियंस में जब आपकी डेटा पॉइंट्स हों। अब होता क्या है, मोस्ट ऑफ the time आपके पास इमेजेस का डेटा होता है, तो इमेजेस के डेटा में आपके पिक्सल्स देखे जाते हैं कि कितनी छोटी पिक्चर है, कितनी बड़ी पिक्चर है, पिक्चर का साइज एच डी है, फोर के है या किस तरीके से है, अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की है या थ्री जी बी क्लिप है। तो उसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि आपकी इमेज या पिक्चर मोशन जिसे हम वीडियो बोलते हैं उसका साइज कितना है और कितनी क्वांटिटी में अवेलेबल है। We will learn about that when we are going to learn about image analysis. और ऑडियो का डेटा जो है वो कॉम्प्लेक्स होता है, इसी वजह से उसे हम बोलते हैं कि ये बड़ा डेटा सेट है। एनएलपी के टास्क सिंपल एल्गोरिथम कर ही नहीं सकते, तो इस वजह से हम उसको बोलते हैं कि डेटा सेट बहुत बड़ा है। अब अक्सर औकात आपका ऐसा भी काम होता है कि जब आपका डेटा लाइव आ रहा है और उस पर Machine Learning का एल्गोरिथम इंप्लीमेंट हो रहा है और वो बाकायदा उसको अपडेट करता जा रहा है किसी भी किस्म की प्रेडिक्शन को, उस डेटा सेट में सिनेरियो डिफरेंट होगा क्योंकि वो लाइव डेटा आ रहा है एंड we don't know कि किस फ्रीक्वेंसी से आ रहा है और उसकी हमें फ्रीक्वेंसी देखना पड़ेगी। These are all things about the big data set and smaller data set. और ये पिछले लेक्चर में एक आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि smaller and big data set में क्या फ़र्क होता है। Now you know कि डिफरेंस कहाँ पे है। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें, आपकी अपनी मर्जी है, बहरहाल मैं तो सिर्फ आपको कह ही सकता हूँ। सही है, नेक्स्ट लेक्चर पे चलते हैं।